नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज बयालीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, क्या मेरी हथेली पर ऐसी अवस्था मौजूद है जो मुझे करोड़ों का मालिक बना सकती है? पहला। दूसरा क्वेश्चन इस प्रकार है, आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी, अपने परिवार के लिए क्या कुछ कर पाएंगे, अपने बच्चे के लिए इतना बना पाएंगे कि वो बहुत ही आराम से खाए अपने ज़िंदगी पर, अपने माता पिता का सेवा कर पाएंगे और प्रॉपर्टी वगैरह कितना बना पाएंगे, और आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी, स्वास्थ्य कैसा रहेगा। सारे बेसिक्स क्वेश्चन हैं इनके। एक क्वेश्चन बड़ा यूनिक था, तो ऐसे बहुत से लोगों का प्रश्न हो सकता है, तो वीडियो से मैं समझाऊंगा, दिखाऊंगा कि कौन ऐसे व्यक्ति हैं जो करोड़ों के मालिक बन सकते हैं। और इसके लिए कोई आपके हाथ पर हाथी घोड़ा होने की आवश्यकता नहीं है, कुछ नॉमिनल योग से भी आप करोड़पति अवश्य बन सकते हैं। तो चीज़ों को समझाया जाएगा, तो वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण, पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, उसी को लेके चलते हैं, फिर एक एक करके सारे प्रश्न के ऊपर चलते हैं। तो देखिए, करोड़ों का मालिक बनने के लिए आपकी हथेली के सारे प्लैनेट्स, सबसे पहला, सबसे मूल बात और सबसे महत्वपूर्ण बात कि आपके सारे प्लैनेट्स अच्छे कंडीशन में होने चाहिए। जैसे आपकी शुक्र हो गई, आपकी मंगल हो गई, आपकी बृहस्पति हो गई, सैटर्न हो गई, सन मरकरी हो गई, दोनों मंगल हो गए, चंद्रमा हो गए, सारे ही प्लैनेट्स आपके अच्छे कंडीशन में होने अति आवश्यक है। पहला। सेकेंड वन, आपकी जीवन रेखा बहुत स्पष्ट हो और इस पर कोई राहु लाइन नहीं हो, कोई राहु लाइन नहीं हो। सबसे बड़ी बात है आपकी फेट लाइन जो कि आपकी ज़िंदगी के लास्ट तक हो, वो भी होनी चाहिए। और उसके बाद आपकी बुध रेखा जो कि आपकी ज़िंदगी के लास्ट तक हो, मतलब बहुत क्लियर कट आपके हथेली पर हो, जैसा मैंने ड्रॉ किया। और एक आग अगर सूर्य रेखा आपकी बन गई, इतना में ही आप करोड़ों के अरबों रुपए कमा सकते हो, लेकिन यही संतुलित आपके हथेली पर नहीं होती है। उसके उपरांत आपके कुछ प्रोग्रेस लाइन होनी चाहिए जो कि आपको समय समय पर तरक्की से परिचय कराए, तरक्की के मार्ग तो मार्ग को दर्शाएं। तो इस अवस्था में, इसी अवस्था में आप करोड़पति अवश्य बन सकते हैं। कोई हाथी घोड़ा या कुछ और नहीं बनता आपके हथेली पर जिससे आप करोड़ों के मालिक बनते हो। इसमें क्या होता है ना, लॉजिकल समझिए। अब इस सारे रेखाओं में बल भी होना चाहिए। कुछ लोग मुझसे पूछ सकते हैं, कह सकते हैं, कमेंट्स कर सकते हैं कि गुरुजी मेरे हाथ पर है लेकिन मैं तो करोड़ों का मालिक नहीं बन गया। तो आपके पास पा, आपके हाथ में होगी ज़रूर, लेकिन आपके लाइंस में स्ट्रेंथ नहीं होगा, तो आपके पास करोड़ रुपए नहीं है।
लाइंस में स्ट्रेंथ होना बहुत जरूरी है। भाग्य रेखा सुई की तरह पतली हो, बुद्ध रेखा भी पतली हो, सूर्य रेखा में भी ताकत हो, जीवन रेखा भी स्पष्ट हो बिना किसी राहु लाइन के साथ, हाथ भी गुलाबी हो, गद्देदार हो, तभी आप बन पाओगे। तो बस अब इसके उपरांत क्या क्या होता है गुरुजी ये बताइए, तो मेरे हाथ पर नहीं है, आगे बताइए। तो आगे हर एक की हथेली पर अलग अलग कंडीशंस होते हैं। मान लो किसी की भाग्य रेखा खराब है लेकिन उसकी जीवन रेखा बहुत अच्छी है, उसकी सूर्य रेखा बहुत अच्छी है, उसके और भी कुछ यूनिक योग बन गए, स्क्वायर बन गया, ट्रायंगल बन गया, फिश बन गया, तो इन सारे अवस्था में इंसान करोड़ों का मालिक बन सकता है। इस बात को बताना इसलिए ज़रूरी था कि बहुत से लोगों का ये प्रश्न हो सकता है और इनके लिए भी ये बातें समझनी ज़रूरी है कि आपके हाथ पर क्या है। मान लो ज़्यादा पॉजिटिविटी आपके हाथ पर नहीं है तो कुछ ऐसे इंडिकेशंस आपके हाथ पर हैं जो बहुत पैसा आपको देते हैं, तो कहीं ना कहीं उसको वो मैनेज कर लेती है। बस सीधा बात यही है कि पॉजिटिविटी होनी चाहिए, जितना ज़्यादा हो उतना ज़्यादा पैसे आपके पास आएंगे। अब इनका जो प्रश्न था इसके लिए मैं चीज़ों को बताऊं तो स्ट्रांग आपकी फेट लाइन सुई की तरह पतली, बचपन से तो बहुत ही अच्छी नहीं थी पर थोड़ी थोड़ी अमाउंट में चल रही थी। हर साल दो साल में अट्ठाईस वर्ष के बाद कोई ना कोई प्रॉब्लम्स को इंडिकेट कर रही थी। अभी आपकी बयालीस वर्ष की आयु है, अगर अभी से मैं आपकी फेट लाइन को देखूँ तो बड़ी मस्त होके चल रही है, बड़ी मस्त ज़बरदस्त कंटिन्यू। ये तो छत्तीस वर्ष की है, बयालीस वर्ष से भी बड़ी मस्त चल रही है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। ये एक पॉजिटिव एक्सपेंस के ही के ही लाइन है। इस केस में इंसान के कुछ पैसे आते हैं उसके पास, और इसको आप क्रॉस के श्रेणी में डाल सकते हैं। क्रॉस मतलब दो ट्रायंगल हो गया, एक यहाँ बन गया, एक यहाँ बन गया। तो इस दोनों ही केस में प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग सुख मिलता है, इंसान को पैसे मिलते हैं उनके मेहनत के अकॉर्डिंग, बशर्ते आपके हथेली पर राहु लाइन ना हो। जैसा कि आप देख पा रहे हैं इनके हथेली पर राहु लाइन भी है, तो ये भी एक प्रॉब्लम वाली चीज़ है। और दूसरा यहाँ पर से भी एक खुशखबरी है, तो इतने फल ये नहीं दे पा रही होगी जितना इसका एक्चुअल फल होना चाहिए। अब इसको सीधा समझो कि आप कमा रहे हो एक लाख रुपए, कहने के लिए तो आप एक लाख रुपए कमा रहे हो, लेकिन आपके अस्सी से नब्बे हज़ार रुपये खर्च हो जा रहे हैं। तो आपके जब बचत दस हज़ार हो रहे हैं तो काहे का पैसा कमा रहे हो आप? आपके हाथ पर योग है, लोग को दिख रहा है, लेकिन आपके पास बच कितना रहा है? कुछ फालतू के खर्च लग जा रहे हैं, कहीं ना कहीं से पैसे चले जा रहे हैं, तो बच कितना रहा है आपके पास? आपके पास वही बच रहा है दस हज़ार, और कोई व्यक्ति बीस हज़ार ही कमा रहा है लेकिन उसके ज़िंदगी पर दस हज़ार बच रहा है, तो इससे आप क्या समझ पा रहे हैं? इससे आप यही समझ पा रहे हैं कि उसके हाथ पर कोई निगेटिव इम्पैक्ट होगा जो उसके पैसे खर्च करा रहे हैं, और जो बीस हज़ार कमा रहा है उसके हाथ पर कोई निगेटिव इम्पैक्ट नहीं होगा जिससे उसके पैसे खर्च नहीं हो रहे हैं। तो बात यहाँ पर है। तो कहीं ना कहीं जितना पैसा आप दस साल में सेव करोगे, हो सकता है उतना पैसा वो भी सेव कर ले। तो इसीलिए राहु लाइन रहने से ना पैसे खर्च होते हैं, एक्सपेंस के लाइन होने से पैसे खर्च होते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि आप कम कमाओगे, आप कमाओगे लेकिन आपके उसी पैमाने पर खर्च होंगे। हाँ, वे ऑफ लिविंग आप दोनों का अलग-अलग हो सकता है, ये चीज़ मैं मान सकता हूँ। तो वही राजयोग का श्रेणी है ना, वही राजयोग को जज, जज क्या था, वही तो मैं राजयोग दिखाता हूँ ना आपको।
कि किसी की पचपन परसेंट बनी, किसी की साठ परसेंट बनी, किसी की पैंसठ बनी, किसी की चालीस ही बनी। तो ये राजयोग को दर्शाया जाता है हमारे द्वारा कि वो कितना अच्छा अपनी ज़िंदगी को जिएगा, कितने स्ट्रांग उनकी ज़िंदगी रहेंगी लग्जरी को लेके। तो ये कुछ कंसेप्ट की बातें हैं जो मैं आगे भी बताऊंगा, तो इस हथेली पर भी चीज़ों को क्लियर करूंगा। तो आपकी फेट लाइन बड़ी ज़बरदस्त बन रही है ज़िंदगी के लास्ट तक, तो भाग्य का आपको बखूबी साथ मिल पा रहा है, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। और आपकी कुछ स्क्वायर नुमा आकृति के फॉर्मेशन है, दो तीन सूर्य रेखा आपके हथेली पर मौजूद है। इस केस में व्यक्ति एक्यूरेट होते हैं अपने कार्य को लेके। और स्ट्रांग आपकी बुध रेखा जो कि कहीं ना कहीं आपको बिजनेस से धन लाभ करा रही है। अभी चर्चा करते हैं कि कमाओगे कितने पैसे, ये सब तो पॉजिटिव इंडिकेशंस दिख रहा है, हमें भी दिख रहा है। तो देखिए आपकी जो राहु लाइन है, अगर मैं इसको देखूं तो आपकी तकरीबन बयालीसवें वर्ष में भी एक हल्की सी राहु लाइन है। चूंकि एक प्रोग्रेस लाइन है तो पैसे आते हैं जाते हैं, ये वाली कंडीशंस बनी रहती है। उसके बाद से आपकी कोई राहु लाइन, ये एक बहुत खुशी की बात है कि इसके बाद आपके हथेली पर कोई राहु लाइन नहीं है। स्ट्रॉन्ग प्रोग्रेस लाइन पैंतालीसवें वर्ष की आयु में मुझे दिख रही है, फोर्टी फाइव ईयर्स में, और आगे भी आपकी जीवन रेखा बढ़िया स्पष्ट एक नॉर्मल से राहु लाइन है ये। इसको अगर मैं ठीक से देखने का प्रयास करूँ ना तो ये राहु लाइन नहीं, एक लाइन है जो कि आपकी यात्राएं बड़ी सी करा रही है और इसी संयोग से एक ट्रायंगल सा भी बन गया है। तो प्रॉपर्टी वगैरह यहाँ से भी दिख रही है और कुछ विदेशी धरती से धन लाभ या विदेश की यात्रा के तरफ परिचय ये करा रही है। तो आगे की ज़िंदगी अच्छी है, स्टेप बाय स्टेप करके आप आगे बढ़ेंगे। अब क्या होगा ना, पहले आपका होता था कि आप कमाते थे बहुत पैसा लेकिन खर्च बहुत हो जाता था। अब धीरे धीरे क्या होगा ना कि ये आपके पैसे खर्च जो है ना वो कम होंगे। तो पैसा जैसे मान लो पहले दस हज़ार सेव करते थे, अभी कर पाओगे पचास हज़ार। तो यहाँ से इंक्रीमेंट हुआ। ये जमा करते करते आपके ज़िंदगी पर कुछ ऐसी अपॉर्चुनिटी आएगी जो कि आपके स्क्वायर्स मुझे दिखा रही हैं, जो कि आपके पैंतालीसवें वर्ष के बाद की स्थिति मुझे बता रही हैं। कुछ स्क्वायर्स के हिसाब से आपकी कुछ प्रॉपर्टी वगैरह बनने के योग्य हैं। अब प्रॉपर्टी आप कागज़ से तो खरीद पाओ, खरीद पाओगे नहीं, प्रॉपर्टी खरीदने के लिए तो पैसा चाहिए, तो यही पैसा सेव होते होते कुछ प्रॉपर्टी वगैरह बना पाओगे आप और करोड़ों के मालिक बन पाओगे। लेकिन स्टेप बाय स्टेप, क्योंकि भाग्य रेखा आपकी पतली थी और चूंकि आपने ज़िंदगी के बहुत समय में पैसे खर्च को देखा है, तो अचानक आपके पास कुबेर का खजाना नहीं लग जाएगा कि आपको कुबेर का खजाना मिल जाए, लेकिन आपकी ज़िंदगी अब पटरी पे आ जाएगी। पटरी पे कैसे आएगी? जितना आप सेव करना चाह रहे हो उतना आप सेव जरूर कर पाएंगे, धीरे धीरे होगा, कोई भी चीज़ एकदम से नहीं होता है। आपकी ज़िंदगी मूवी के तरह नहीं चलती, आपकी ज़िंदगी मूवी के कहानी के तरह नहीं चलती कि दो घंटे में अमीर भी है, दो घंटे में गरीब भी है, गरीब भी है, दो घंटे में खाकपति है, दो घंटे में लाखपति है। तो ऐसी आपकी ज़िंदगी नहीं चलती। ये ज़िंदगी है, तीन सौ पैंसठ दिन एक साल में होते हैं, उसमें कितने घंटे होते हैं आप खुद, आपके मैथमेटिक्स अच्छे होंगे।
तो ये ज़िंदगी आपकी ऐसे चलती है। तो बस धीरे धीरे आप आगे बढ़ोगे, करोड़ रुपए अवश्य कमा लोगे, क्योंकि हथेली पर अच्छी अवस्था है जो कि ज़िंदगी के लास्ट में मुझे दिख रही है। और जो मैं राज्यों की बातें करता हूँ इस हथेली पर बहुत अच्छे से मौजूद है सिक्सटी परसेंट। तो व्यक्ति की ज़िंदगी अच्छी बीतनी है, पैसे कमाने के मार्फत से भी ज़िंदगी अच्छी ही रहेगी आपकी, इसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं है। तो ये इनका पहला और इम्पॉर्टेंट प्रश्न था। अभी इनके आगे के प्रश्न की तरफ चलते हैं। तो देखिए, आपका ये सोच ही बहुत बढ़िया, ये आपकी मानसिकता का परिचय करा रहा है कि आप अपने परिवार का ख्याल रख पाओगे कि नहीं। जब आपका सोच इतना बढ़िया है ना और आपकी माइंड रेखा इतनी स्मूथ है तो आप बहुत ही आराम से रख पाओगे, और इमोशनल नेचर है, तभी आपने ये क्वेश्चन भी मेरे से राइज किया। तो बस बहुत अच्छे से आप रख पाओगे, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है, एकदम एकदम कंफर्म। और आगे बुद्ध रेखा भी बन रही है, मनी ट्रायंगल से भी है, लेकिन फिर आपकी भाग्य रेखा ना थोड़ी सी दर्द में थी, बहुत स्ट्रांग नहीं थी। तो अगर ये भाग्य रेखा बहुत अच्छे मूड में होता ना तो ये आपको बहुत फल देता, मतलब बहुत चमकदार होता, बहुत स्ट्रेंथ वाला होता तो बहुत बेहतरीन फल देता, लेकिन फिलहाल तो ये है नहीं। इसीलिए आपको प्रारंभिक समय में आपके अकॉर्डिंग भी आपको फल नहीं मिला। और आपकी राहु रेखा भी थी, ये भी एक बड़ा रीज़न बन गया आपकी ज़िंदगी पर फल को ना देने हेतु, ये भी एक बड़ा रीज़न बन गया। तो इसी दो अवस्था से चीज़ें थोड़ी विपरीत हुई, बट आठ बट आगे ये मैं आपको आश्वासन दे रहा हूं कि आपकी ज़िंदगी पर आपको हर वो सुख देखने को मिलेगा जिसके आप उम्मीद में हो, जिसके आप प्रयास में हो। तो ये इनका प्रश्न था जिसका मैंने उत्तर किया। अभी इनके तरीका मैं जनरल एनालिसिस करूंगा, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करूंगा, तो वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे। रेक्टेंगल पाम है तो व्यक्ति बड़े ज़िद्दी किस्म के इंसान होते हैं, जिद ज़रूरत से ज़्यादा होता है इनका, और ऐसे ज़िद्दी होते हैं ना कि मतलब मुझे करना है तो करना है, फिर सोचना नहीं है। मेहनत से ये लोग पीछे नहीं हटते, और मेहनत करना इनका एक धर्म समझते हैं ये, और मेहनत करके इस जीवन पर हरे वो सुख को पाते हैं। मूलतः गृह में स्ट्रेंथ है, सिक्सटी परसेंट राज्यों का फल मिल रहा है, गुलाबी है, धन को अट्रैक्ट करती ही करती है, मध्यम स्तरीय। अभी थंब की तरफ चलता हूँ। थंब काफ़ी स्ट्रांग मुझे शो कर रहा है, इच्छा शक्ति बहुत ही अच्छी, तर्क शक्ति भी शानदार, डिजायर्स के बहुत ही अच्छे योग, व्यक्ति को लाइफ को सेट करने के अलावा भी बहुत कुछ करना है। सेकंड फैलेंज का बड़ा होना ही इस चीज़ का परिचय करा रहा है कि व्यक्ति के अंदर कार्य करने वालों की संख्या बहुत रहती है और इनके अंदर कार्य लोग करते हैं, खुश रहते हैं, और ये अधिकारी अगर नहीं भी बन पाए तो बिजनेस में ही इतने तरक्की को जाते हैं कि बहुत एम्प्लॉय को ये काम करा पाएँ, दे पाएँ और उसको सैलरी भी अच्छे तरीके से प्रदान कर पाएँ। और काफ़ी अच्छी डेडिकेशन है आपकी थंब जो मुझे बता रही है, व्यक्तित्व काफ़ी शानदार है। दो लाइंस बड़ी बड़ी सी मौजूद है और इस केस में एक यवा आकृति का फॉर्मेशन जरूर से ले रही है। तो व्यक्ति को जब सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी इनको बखूबी मिल जाना है और ज़िंदगी बड़ी मस्त बीतनी है सपोर्ट को लेके। जब भी आपको ज़रूरत हो आपको ईश्वर का, घर का, माता पिता का सपोर्ट ज़रूर मिल जाएगा।
समझदारी के लूप की तरफ चलता हूँ तो बहुत ही समझदार व्यक्ति हैं आप, समझदारी में किसी प्रकार की कमी नहीं है। ऐसे व्यक्ति बहुत समझदार होते हैं, अपने कार्य को बड़े ईमानदारी से करते हैं। खई लाइन हथेली पर मौजूद है। इस केस में व्यक्ति बहुत ही अच्छे होते हैं, दिल में दिल में किसी के प्रति कोई गलत भावना नहीं होती, हमेशा लोगों के विषय में अच्छा सोचते हुए ही ये नजर आते हैं। जबरदस्त। बृहस्पति फिंगर हल्की बड़ी तो थोड़ी सी बातें ना लोगों की बुरी लग जाएंगी, यहाँ से दबाव भी है। प्रारंभिक समय में थोड़ा धोखा, थोड़ी बातें बुरी लग जाएंगी, बहुत से पैसे भी फंसे होते हैं इस केस में, तो थोड़ा सोच समझ के पैसे वैसे का लेन देन किया करें आप। बाकी देखो आपकी सैटर्न और सूर्य, इसकी अटैचमेंट है तो व्यक्ति बहुत टैलेंटेड है। आप जो भी पैसे अपने ज़िंदगी पर कमाओगे ना, अपने टैलेंट अपने हुनर के दम पर, और ऐसा हुनर आप पे डेवलप करेगा जो कि आपको बहुत पैसे देगा, और कहीं ना कहीं लोग आपके पास आएंगे आपके हुनर को लेके। तो सूर्य अच्छी है, सूर्य फिंगर अच्छी है, तो व्यक्ति बहुत ही हिम्मती होते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। बुध फिंगर का छोटा होना थोड़ा लापरवाही को दर्शाता है, पारिवारिक नहीं, पारिवारिक संबंध में भी दर्शाता है क्योंकि आपकी बृहस्पति भी डाउन थी, और प्रारंभिक समय में भी दर्शाता है, दोनों ही केस में। तो इसलिए थोड़ा सा ना निर्णय को सोच समझ के लिया करें। हालांकि अभी तो आपकी वो एज नहीं है कि आप और भी गलतियां करो, लेकिन कुछ गलतियां आपके द्वारा शुरू में की गई होगी जिसका मलाल आपको आज भी होगा। तो ये इनके फिंगर के विषय में कुछ महत्वपूर्ण बातें थी। अब इनके प्लैनेट्स पर चलता हूं मैं। चलिए बृहस्पति पर चलते हैं। तो बृहस्पति, इनकी बृहस्पति यहाँ से दबाव है तो ये पारिवारिक लफड़ों को इंडिकेट करती है, प्रारंभिक समय में प्रॉब्लम्स को, कार्य क्षेत्र को बढ़ाने में दिक्कत, कुछ हल्के से स्क्वायर बनते बनते से नजर आ रहे हैं। फिलहाल तो बहुत ताकतवर नहीं है, अगर ये बनेगी तो आपको बेनिफिट कराएगी, फिलहाल तो नहीं है। बाकी 36 वर्ष के बाद बृहस्पति ने अच्छा मोड़ लिया है, तो प्रारंभिक समय स्ट्रगल तो ज़रूर रहा होगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। दूसरा, एक लाइन आपकी हार्ट लाइन के बृहस्पति पर गई है, तो इस केस में क्या होता है ना, पारिवारिक संबंध जो होते हैं आपके वो बहुत हेल्दी नहीं होते, और भी मेंबर्स होते हैं परिवार में ना, आपके परिवार को छोड़ के और भी मेंबर्स होते हैं, उनसे संबंध की मैं बात कर रहा हूँ। थोड़ी सी अनबन की स्थिति बनी रहती है। बाकी घर से बाहर का आपको अच्छा खासा वैल्यू मान सम्मान मिल जाएगा। 36 वर्ष के बाद अपने कार्य क्षेत्र को आप जरूर से बढ़ा पाएंगे। बाकी इसका रेमेडी मैं आपको दे दूंगा। यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति मेहनत ही मेहनत का इनको फल मिल जाएगा, नो डाउट। फिर इनकी फेट लाइन, जबरदस्त फेट लाइन जिंदगी के लास्ट तक है। ये देखो सारे फेट लाइन के ब्रांचेस हैं। एक शुक्र वाले डिस्टर्ब थी आपके हथेली पर, इस केस में थोड़ा दुष्प्रभाव तो आया होगा इस, इसका स्ट्रगल रहा है, प्रारंभिक समय स्ट्रगल काफ़ी रहा है। और इस केस में देखो तो आपकी स्ट्रांग फेट लाइन जो कि आपकी ज़िंदगी के लास्ट तक है, और एक विदेशी दर्जे से धन लाभ की तरफ भी इशारा करा रही है, और कंटिन्यू आपकी फेट लाइन सी बनी हुई है। इस केस में व्यक्ति को भाग्य का अच्छा साथ मिलता है। अब कुछ लोग यहाँ पर एक प्रश्न कर सकते हैं, गुरुजी क्या सबके हथेली पर शुक्र वलय खराब होता है? नहीं, सबके हथेली पर नहीं होता, किसी किसी के अच्छे अच्छा भी होता है और किसी किसी पर इसका नेग्लिजिबल फल भी आता है। तो पाम पाम के हिसाब से, स्ट्रेंथ स्ट्रेंथ के हिसाब से ये चीज़ें पता चलती हैं।
तो ये इनकी स्ट्रांग फेट लाइन है जो कि आपकी ज़िंदगी के लास्ट तक है। तो भाग्य का दिक्कत नहीं मिलना, विदेशी धरती से धन लाभ के योग से भी बने हुए हैं, ये कन्फर्म है। लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छी है, तो ये प्रायः हर हर हथेली पर होती ही है। जो समझदार होते हैं उसके हथेली पर बहुत अच्छी होती है, जो कम समझदार होते हैं उसके हथेली पर भी होती है। मतलब आपको एक बेसिक समझ होना चाहिए आपके ज़िंदगी का। ये समझ आपके लिए बहुत कारगर है, बहुत काम का चीज़ है। आप कभी भी फील करो, अगर आपकी शुक्र वलय बनी है या जब से बनी है आपको इस चीज़ का एहसास है, तो आप में बहुत अच्छी क्वालिटी है किसी भी चीज़ को समझने की। ये एक बहुत नहीं, सॉरी, लाइन ऑफ एजुकेशन, ये एक बहुत ही अच्छा यूनिक योग होता है जो कि आपके हथेली पर पाया जाता है, जो मैं चाहता हूं कि सभी के हथेली पर हो। फिर देखिए इनकी स्ट्रांग सूर्य रेखा जो कि तीन तीन अमाउंट में थे, एक पैतृक संपत्ति का अच्छा साथ भी ये फील करा रही थी, और स्ट्रांग सूर्य रेखा आपके उच्च स्तरीय पद को निर्धारण करती है, और एक सूर्य रेखा यहाँ से भी बनते हुए नजर आ रही है। तो पद तो नहीं, आप कोई जॉब में तो हो नहीं, व्यापार है आपका, तो यहाँ पर से पद नहीं, यहाँ पर व्यापार में ही नेम फेम होता है ना। कुछ लोग के लिए आप प्रयोग करते हैं कि वो अच्छा सामान रखता है, वो अच्छा खाना बनाता है, उसके यहाँ से लोगों को ठगाओगे नहीं। तो इसीलिए मैं इस विषय पे बात कर रहा हूँ। तो मान सम्मान तो हर एक फील्ड में होता है, चाहे आप कोई भी काम करें। तो ये अच्छी सूर्य रेखा आपके नेम फेम को दर्शाती है। और कुछ सूर्य रेखा के ब्रांच यहाँ भी है, तो प्रॉपर्टी वगैरह बना पाओगे। प्रॉपर्टी के योग से भी आपके तले पर अच्छे हैं। इस केस में व्यक्ति को प्रॉपर्टी का साथ मिलता है, इसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं है। 45 वर्ष के बाद अच्छी खासी अवस्था बनी हुई है। यहाँ से भी कुछ सूर्य रेखा आपके तले पर मौजूद है, यहाँ से भी कुछ दो तीन लाइंस आपके तले पर हैं। तो इंसान की बुद्ध रेखा हथेली पर होनी बहुत जरूरी है, जो कि इनको इंटेलिजेंट बनाती है। तो कोई भी प्रकार के आप व्यापार में रहते हैं तो इंटेलिजेंस लेवल आपका अच्छा होना चाहिए, तभी किसी चीज़ को आप अच्छे तरीके से कर पाएंगे। सूर्य और मरकरी बहुत अच्छी बुद्धि विवेक से कार्य करने वाले व्यक्ति हैं आप, इसमें कोई डाउट नहीं है। आपके स्ट्रांग इंडिकेशंस आपके सूर्य बुध के तरफ से बनी हुई है। मंगल, दोनों ही मंगल बड़ी जबरदस्त, बड़ी जबरदस्त, मतलब एनर्जी तो हद है, हद है। मंगल आपके एनर्जी, आपके ताकत, आपके डेडिकेशन, आपके पराक्रम, आपके प्रतिरोधक क्षमता, आपके स्वस्थ जीवन को दर्शाता है। तो इन सारे ही केस में आपको सब चीज़ मिला है, स्वास्थ्य जीवन, पराक्रम, एनर्जी, डेडिकेशन, हिम्मत, काम करने की क्षमता, सारा कुछ आप में बेहतरीन है। तो जबरदस्त मंगल आपके तले पर मौजूद, और प्रॉपर्टी के सुख को भी आप अपनी ज़िंदगी पर भोग पाएंगे। मंगल अच्छा हो तो ये भी एक बहुत ही अच्छी इंडिकेशन होती है। चंद्रमा, स्ट्रांग चंद्रमा आपके हथेली पर मौजूद। इस केस में व्यक्ति बहुत ही शानदार होते हैं, बहुत ही शानदार व्यक्तित्व के होते हैं, पैसे की फ्लो अच्छी बनी रहती है। एक तो ईश्वर से ही लिखा गया हो विदेशी धरती से धन लाभ, या कुछ बड़ी यात्राएं तो आप ईश्वर से लिखा के ही आए हैं, या चंद्र से जुड़ा हुआ कार्य करेंगे तो बेनिफिट होगा, लिक्विड से जुड़ा हुआ, लोगों से जुड़ा हुआ, इसमें आपको काफ़ी बेनिफिट, खाने पीने से जुड़ा हुआ। तो चंद्रमा काफ़ी ज़बरदस्त आपका। चंद्र से लाइन है तो कुछ आर्टिस्टिक क्वालिटी भी रहती है इन लोगों में, सिंगिंग डांसिंग में इंटरेस्ट होता है इन लोगों को, ये भी आपके लिए मुझे बता रही है। केतु पर्वत पर कुछ दो तीन लाइन्स है इस केस में, थोड़ी यात्राएं वगैरह की तरफ ये परिचय सी करा रही है आपके तले पर। ये देखो कंप्लीटली इस केस में यात्राएँ बहुत बड़ी बड़ी सी होती हैं और यहाँ पर से एक बुद्ध रेखा भी आपके हथेली पर है जो कि चंद्र पे जा रही है। इस केस में भी चंद्रमा के द्वारा व्यापार करना उचित रहेगा। और भाग्य रेखा अगर आपके चंद्रमा से चले ना तो ये एक अच्छी इंडिकेशंस मानी जाती हैं कि इंसान आर्टिस्टिक होते हैं बहुत बड़े से। और यहाँ पर से भी देखो भाग्य रेखा आपकी अच्छी है, एक ब्रांचेस खुली हुई है भाग्य रेखा के साथ जो कि विदेशी धरती से धन लाभ या यात्रा के तरफ परिचय से कराती है। तो ये स्ट्रांग इंडिकेशंस। बाकी शुक्र आपका बड़ा जबरदस्त स्ट्रांग शुक्र आपके तले पर मौजूद। इस केस में व्यक्ति की जिंदगी बड़ी मस्त बीतती है, शादी के बाद की भाग्योदय, बच्चे अच्छे मिलते हैं और खड़ी लाइंस आपके शुक्र पे मौजूद है, तो इंसान की पैसे की दिक्कतें नहीं होनी, पैसे बहुत आते हैं, मनी की कोई प्रॉब्लम्स नहीं होती आपको, पैसे जब चाहो तब आ जाएंगे आपके पास। और लग्जरी के प्रॉपर लाइंस आपके तले पर मौजूद है, इंसान को लग्जरी का सुख मिलता है। स्ट्रांग शुक्र तो जिंदगी बहुत ही अच्छी बीतनी है, कोई संदेह वाली बात नहीं है। कुछ स्क्वायर नुमा आकृति का फॉर्मेशन है तो लग्जरी का प्रॉपर सुख मिलेगा। ये सब एक ही मतलब होता है इन सारे इंडिकेशंस का। अभी देखिए मंगल रेखा, तो जबरदस्त मंगल रेखा आपके तले पर मौजूद। इस केस में आयु दीर्घायु, और आपकी वैसे भी जीवन रेखा बहुत पतली अच्छी सी है, तो पचहत्तर प्लस की आयु। ये दीर्घायु की सेंस में मैं बात करता हूँ, बाकी आयु तो कभी सोचना ही नहीं चाहिए, ये आपके ईश्वर के बीच की बात है, मैं इसमें क्यों इंटरफेयर करूँ। ये आयु इस केस में अगर ऐसे हथेली पर योग देखा गया है तो बहुत लोग बचे हैं, बहुत दिन उनकी आयु रही है, तो बस इसीलिए ये चीज़ें बताई जाती हैं। और मंगल काफ़ी अच्छा पराक्रमी व्यक्ति है आप, कुछ स्क्वायर्स अगर देखा जाए तो यहाँ से भी दिख रहे हैं हमें। इस केस में व्यक्ति को प्रॉपर्टी का अच्छा खासा साथ मिलता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। और ज़बरदस्त प्रोग्रेस लाइन जो कि बचपन से थी, तो बचपन से ये क्रिएटिविटी आपके अंदर होगी। आप धंधे में बहुत पहले आ गए होंगे, बहुत जल्दी इंडिपेंडेंस से अठारह वर्ष की आयु से मुझे दिख रही थी। और उसके बाद कुछ तरक्की की, कुछ राहु लाइन भी थे, तो आपके बयालीसवें वर्ष तक हर साल दो साल में कुछ तरक्की, कुछ राहु लाइन की वजह से समस्या आपको आती रही है। देखो कंप्लीटली आपके तले मुझे बता रही है, कभी कुछ तरक्की हो गई, कभी राहु लाइन आ गए, कभी कमाया, कभी छूट गई, कभी पैसे आए वो चले गए, ऐसी वाली कंडीशंस। लेकिन 42 इयर्स के बाद आपकी प्रोग्रेस लाइन 45 भी अच्छी है, 50 में भी अच्छी है, कुछ दिक्कत आपके हैं। ये 52 में भी अच्छी है, 45 में भी अच्छी है, कुछ दिक्कतें आपकी 55, 57 में है, वो बहुत नॉमिनल है, ये दिक्कतें नहीं है। यहाँ पर 55 में थोड़ी दिक्कतें हो सकती हैं। 55 के बाद एक बड़े ट्रायंगल्स थे, उसके बाद यात्राएं बहुत बड़ी सी हो रही हैं, जीवन रेखा बड़ी स्पष्ट है। इंसान की ज़्यादातर दिक्कतें ज़िंदगी पर नहीं होती है, ज़िंदगी बड़ी मस्त बीत जाएगी, जो एक आध साल का आपको तकलीफ है बस। मस्तिष्क रेखा भी आपकी काफ़ी अच्छी है, कुछ आपके पैंतीस सैंतीस में दबाव दिखा, पैंतीस से लेकर अड़तीस के बीच, उसके बाद तो चीज़ें बड़ी स्पष्ट है। यहाँ से एक और लाइंस जो आपके गई है, ये देखो, इस लाइन को थोड़ा मैं क्लियर करता हूँ। यहाँ पर से आपकी फेट लाइन से एक लाइन निकल के गई है, ये वाली, ये देखो, यहाँ पर से आपकी एक माइंड रेखा का ही लाइन है, तो ये लाइन का भी कोई स्ट्रेंथ मुझे पता नहीं चल रहा। अगर ये लाइंस आपके मंगल पर जाती है तो ये बेनिफिट कराएगी किस क्षेत्र में, भाग्य से प्रॉपर्टी आपको मिलेगा। अगर ये लाइन चंद्रमा पर जाती है ऐसे तो आपके विदेशी धरती से आपको बेनिफिट कराएगी। फिलहाल तो इसका कोई दिख नहीं रहा हमें। बाकी फेट लाइन के विषय में भी आऊँगा। माइंड रेखा भी काफ़ी अच्छी है आपकी, हार्ट लाइन पर काफ़ी इमोशनल नेचर, तो व्यक्ति को बहुत इमोशनल बनाते हैं, अपने परिवार से प्यार करते हैं, कुछ पारिवारिक संबंध में दिक्कतें रहती हैं नॉर्मल। बाकी बैलेंस की अवस्था काफ़ी अच्छी है, तो व्यक्ति दिल दिमाग से काफ़ी तंदुरुस्त है, इसमें भी किसी प्रकार का संदेह नहीं है।
अभी देखो इनके फेट लाइन, तो फेट लाइन तो बचपन से ही ठीक थी, थोड़ा 28 के बाद ही गड़बड़ सी हो गई थी, फिर 36 के बाद से ठीक थी, 42 के बाद से बहुत स्पष्ट है। आगे दो तीन ब्रांचेस इनके फेट लाइन ने लिया है, तो ये सारे ही पॉजिटिव कंडीशन है जो कि आपके आगे की ज़िंदगी की तरफ परिचय करा रहे हैं। ज़िंदगी बड़ी अच्छी रहेगी आपकी। सूर्य रेखा भी अच्छी बन रही है यहाँ से, ये देखो कंप्लीटली आगे भी बन रही है। सूर्य रेखा का भी अच्छा होना, इंसान की एक सोर्स ऑफ इनकम बनी सी रहती है। बुद्ध रेखा भी एक अच्छी है। मनी ट्रायंगल फिलहाल तो बहुत स्ट्रांग नहीं है, लेकिन यहाँ से एक हल्का सा बन रहा है, लेकिन यहाँ से गैप है। इस केस में पैसे जमा नहीं कर पाते, बट बुद्ध रेखा आपकी अच्छी बन रही है। तो व्यापार से धन लाभ यहाँ से भी एक बन रही है रेखा, तो चंद्र से जुड़ा हुआ व्यापार करेंगे तो आपको बेनिफिट होगा। कुछ इरिटेशंस के लाइन यहाँ पर से भी है, तो व्यक्ति कभी कभार इरिटेट होते हैं, बहुत ज़्यादा तो नहीं, कुछ दबाव सा लाइन है और कोई बात नहीं है। और देखो तो कुछ मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग भी हैं जो कि पैंतालीसवें वर्ष के बाद सक्रिय है, तो प्रॉपर्टी का आपको अच्छा खासा साथ मिलता है। कुछ ट्रायंगल्स भी बने हुए हैं आपके हार्ट लाइन माइंड रेखा पर। इस केस में इंसान के माइंड और दिल के बल को बल को इंक्रीज करती है। थोड़ा क्लियर कर दूं, ये देखो, ये देखो, तो इसमें ताकत प्रदान होता है आपकी मस्तिष्क रेखा, आपकी हृदय रेखा में। ये सारी इंडिकेशंस आपके यहाँ मुझे दर्शा रही है। तो हथेली पर अच्छी अवस्था मौजूद है, बस प्रयास करिए, आगे की तरक्की आपकी तय है। तो ये था इनके तले का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे साथ रेखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा watsap number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।